Hey guys welcome back to our channel XPLAIN. So मैं आज आपको ये बताने वाला हूँ कि दिल्ली यूनिवर्सिटी ने admit card को रिलीज़ करने स्टार्ट कर दिया है। दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो सेमेस्टर वन के एग्ज़ाम होने वाले हैं, आप लोगों के admit card को रिलीज़ करना स्टार्ट हो गए हैं। अब किन किन कोर्स के admit card आए हैं और उसको डाउनलोड कैसे करना है वो आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही साथ ये भी बताऊँगा कि अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है, admit card download नहीं हो रहा, किसी में कोई ग्लिच आ रहा है तो उसको कैसे सॉर्ट आउट करना है। तो वीडियो को एंड तक बने रहिए, वीडियो में देखिए और आइए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि किस किस कोर्स के admit card आए हैं और किस किस कोर्स के admit card नहीं आए हैं। तो अभी जो admit card आए हैं वो आए हैं बी कॉम प्रोग्राम के, बी ए ऑनर्स इंग्लिश के, बी ए इंग्लिश ऑनर्स जिसको आप बोलते हो, और B A political science honours, ठीक है। तो B A political science honours, B A English honours और बी कॉम प्रोग्राम, इन तीन कोर्सेज़ के admit card को रिलीज़ कर दिया है। डाउनलोड कैसे करना है, इस साइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है, डायरेक्ट आप क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हो अपना admit card को। किस किस कोर्सेज़ के admit card नहीं आए हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये admit card की साइट है, आपके सामने कुछ इस तरह का हॉल टिकट बोल सकते हो या admit card बोलो या फिर आपका जो भी एग्जामिनेशन कार्ड है वो बोल सकते हो, तीनों सेम है। admit card अभी B A B com honours का और बी ए प्रोग्राम का, ये दो कोर्सेज हैं। मैं यहाँ पे आपको लिख के बता देता हूँ। बी ए प्रोग्राम के जो बच्चे हैं और सेकेंडली आएगा बी कॉम ऑनर्स के जो बच्चे हैं, उनके admit card अभी रिलीज़ नहीं हुए हैं और अभी रिलीज़ नहीं करे गए हैं। जैसे ही रिलीज़ करेंगे एक सेपरेट वीडियो बना के आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। इनके admit card इसलिए रिलीज़ नहीं हुए हैं क्योंकि इनकी डेट को आगे एक्सटेंड कर दिया गया था, इसलिए admit card अभी तक रिलीज़ नहीं करे गए हैं। अभी जो कोर्सेज़ के admit card आए हैं वो अपना डाउनलोड कर सकते हो, बाकी तीन कोर्सेज़ के जो admit card है वो रिलीज़ कर दिए हैं। अब आपको ये तीन चार डिटेल्स हैं, बस ये फिल करनी है और आपको सबमिट पे क्लिक करके अपने admit card को डाउनलोड कर लेना है। सबसे पहले यहाँ से आपको अपना नॉर्थ कैंपस सेलेक्ट करना है। कैंपस सेलेक्ट कैसे करोगे नहीं पता, तो एक बार आप नॉर्थ सेलेक्ट करना, अगर नहीं आ रहा शो कर रहा है admit card तो आप साउथ सेलेक्ट करना, ठीक है। यहाँ पे नॉर्थ सेलेक्ट करना, उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको डालना है अपना एस ओ एल का roll number. S O L roll number डलता कैसे है उसका आपको यहाँ पे दे रखा है ट्यूटोरियल कि इस तरह से एस ओ एल रोल नंबर डालना है। आपका जो भी रोल नंबर है आप उसमें zero one hyphen zero two hyphen ऐसे, उसके बाद ज़ीरो थ्री और आप बाकी जो रोल नंबर है पूरा ऐसे आप इसमें फिल करोगे। यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, जिस भी आप डिजिट को फिल कर रहे हो उन दो डिजिट के बीच में कोई स्पेस नहीं होना चाहिए। यहाँ पे लिखा हुआ है do not leave space between two digit, समझ आ गया, कोई स्पेस वगैरह आपको नहीं देना है। उसके नीचे यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है और 90% मैं बता रहा हूँ, 90% गलतियाँ डेट ऑफ बर्थ में बच्चे करते हैं, जिसकी वजह से your centre has not been allotted लिखा आएगा ऊपर रेड कलर से, समझ आ रहा है। तो डेट ऑफ बर्थ में 90% गलतियाँ करते हो तो भाई गलतियाँ मत करना। यहाँ पे आपको दे रखा है इस तरह से आपको डेट डालनी है।
अब मैं आपको बता देता हूँ, फिर भी थोड़ा ध्यान से आप समझ लो। अगर सपोज़ करो आपकी 10 जून डेट है या 10 जनवरी डेट है तो आप लिखोगे टेन ऐसे, ये स्लैश लगाना है। जनवरी, जून, मई जो भी है, उसके सिर्फ तीन अक्षर डालने हैं, तीन अल्फ़ाबेट डालने हैं। पहला अल्फ़ाबेट कैपिटल आएगा, मान लो जून है तो जे यू एन, ठीक है, फिर स्लैश आएगा, उसके बाद 2003, 2004 जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको डालना है, यहाँ पे आपको फिल करना है, ठीक है। सपोज़ करो मेरा एक फरवरी है तो मैं कैसे डालूंगा, यहाँ पे ज़ीरो वन एक, फरवरी का एफ बड़ा आएगा, ई और बी छोटा आएगा, और बाकी 2003, 2004 इस तरह से आपको डालनी है। तो भाई ये फॉर्मेट देख लो, फॉर्मेट बाकी यहाँ भी लिखा हुआ है। पहला वर्ड कैपिटल आएगा, कोई भी मंथ लिखोगे कैपिटल, बाकी सब स्मॉल, और बीच में ये स्लैश डालना है, कोई स्पेस नहीं डालना है। इस तरह से नहीं डाला तो आपका एडमिट कार्ड शो ही नहीं करेगा, समझ आ गया। तो एडमिट कार्ड के लिए डेट सही डालना। लास्ट चीज़ है आपको अपना स्टूडेंट नेम डालना है। स्टूडेंट नेम जो आपका एडमिट कार्ड या फीस रिसिप्ट में है वो आपको डालना है as per your identity card, जैसा आइडेंटिटी कार्ड में होता है सेम एज इट इज़ वैसा डालना है। अगर आपके उसमें डबल स्पेस है तो आप डबल स्पेस दोगे बीच में नाम के, नाम के जैसे सरनेम है देवेश मिश्रा, तो देवेश और मिश्रा के बीच में डबल सरनेम दोगे, स्पेस दोगे। अगर कोई स्पेस नहीं है तो बिना स्पेस के लिखोगे। पहला अक्षर जो है देवेश का, अगर वो कैपिटल में लिखा है डी तो आप कैपिटल में बनाओगे, सारा कैपिटल है तो कैपिटल लिखना, स्मॉल है तो स्मॉल लिखोगे। समझ आ गया। यहाँ पे आप उसके बाद शो पे क्लिक करोगे और आपकी जो पीडीएफ है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी, प्रिंट का ऑप्शन भी आ जाएगा। एडमिट कार्ड का प्रिंट आउट करवा लेना ऑफलाइन जाने के लिए। एग्जामिनेशन सेंटर उसमें ही आपको मिल जाएगा कि कौन से जगह आपका एग्जामिनेशन सेंटर है, कहाँ आपको जाना है, एड्रेस वगैरह सब उसमें होगा। ये एडोब स्कैनर है, इसको डाउनलोड करना चाहते हो तो कर लेना, वरना इसकी कोई नीड नहीं होती, ठीक है। तो ये तो पूरा प्रोसेस था एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने का। अभी साइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। आइए अब बात करते हैं उस स्टूडेंट की जिसको एडमिट कार्ड डाउनलोड में प्रॉब्लम हो रही है, ग्लिचेज आ रही हैं, गलतियाँ आ रही हैं। सबसे पहली गलती तो ये हो सकता है कि आपने अपना यहाँ पे नॉर्थ साउथ गलत चूज़ किया होगा। आपने नॉर्थ चूज़ किया है और आपका यहाँ पे अगर दिखाता है नॉर्थ सेंट्रल लोटेड कैसे, सो आप देख सकते हो ये मैंने डिटेल्स फिल करी है। अगर आपका गलत शो कर रहा है तो सबसे पहला रीज़न हो सकता है यहाँ से आपने गलत चूज़ किया होगा, नॉर्थ चूज़ कर रखा है तो उसको क्लिक करके आप साउथ चूज़ कर लेना यहाँ से इस तरह से। नीचे सेकंड चीज़ जो आपकी गलती हो सकती है वो आपका एस रोल नंबर आपने गलत डाला होगा। थर्ड चीज़ आप गलती करोगे तो यहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो गलत होगी। देखो डेट ऑफ बर्थ का फॉर्मेट गलत होगा। फॉर्मेट में मैंने बताया था बीच में जो आप लिखोगे यहाँ पे सिक्स नहीं आएगा। सिक्स मतलब कौन सा मंथ होता है आपका, जैसे अप्रैल मई जून, तो जून है तो जून का आप जे कैपिटल लिखोगे, यू और एन छोटा लिखोगे। तो इस तरह से आपको लिखना है। यहाँ पे फॉर्मेट दिया हुआ है तो यहाँ पे गलत है तो अभी not applicable not allotted show करेगा। नीचे नेम में कोई स्पेस नहीं डालना है, अगर सरनेम के बीच में स्पेस है तो स्पेस डालना है। अब मैं इस पर ज़रा शो पे क्लिक करके आपको दिखाता हूँ। मैंने शो पे क्लिक किया तो यहाँ पे आपको देखो क्या शो करेगा।
तो जब मैं इस पर शो पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरे को एक लाइन लिखी हुई आएगी, जैसे कि आपको दिख रहा है date invalid format. Date invalid है तो इसका मतलब है जो मैंने डेट डाली है वो गलत है, मेरे को डेट इस तरह से डालनी चाहिए थी। समझ आ रहा है? तो इस तरह से अगर आपने नहीं डाली तो आपका भी गलत शो करेगा। या फिर आपका यहाँ पे अगर ऊपर दिखा रहा है रेड कलर में कि your centre has not allotted, ठीक है, तो उस केस में आपको क्या करना है, आपका सेंटर अलॉट नहीं हुआ तो आपको वेट करना है, छः घंटे बाद आपको दोबारा ट्राई करना है सही डिटेल्स डाल के। अब एक गलती और करते हैं बच्चे, काफ़ी सारी जब डिटेल्स फिल करते हैं तो इसमें जो है शो नहीं करता है। उसमें अगर मान लो आपका admit card आ रहा है तो उसमें फ़ोटो नहीं आ रही है, सिग्नेचर नहीं आ रहा है, मदर फादर नेम का स्पेलिंग गलत आ रहा है, तो अगर ऐसा कोई भी ग्लिचेज होता है तो भाई इसके लिए आपको अपने एस कैंपस विजिट करना होगा, और कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। एग्जाम से पहले एक बार आप विजिट कर लो, वहाँ पर आपको पता चल जाएगा। अगर कोई टेक्निकल ग्लिच आ रहा है जिसकी वजह से यहाँ पे पेज नहीं खुल रहा, साइट नहीं खुल रही, तो वेट कर लो, आपकी साइट खुलते ही आपका डाउनलोड हो जाएगा। मैंने सारी पॉसिबिलिटीज़ बता दी हैं क्या क्या हो सकता है, सॉल्यूशन क्या है। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर देना, रिप्लाई ज़रूर करूँगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके साइट से डायरेक्ट अपना admit card डाउनलोड कर लो। एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ the luck और अपने फ्रेंड्स तक जरूर शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.